गुड इवनिंग फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको एक ट्रिक बताने वाला हूँ कि सेम लोकेशन पे same name की फोल्डर बनाना या फाइल बनाना। जैसा कि हम जानते हैं कि विंडो की एक पॉलिसीज है कि सेम लोकेशन पे आपको same name का दूसरा फोल्डर नहीं बनाने देती या फाइल नहीं बनाने देती, लेकिन आज की वीडियो में हम यही ट्रिक सीखेंगे कि सेम लोकेशन पे same name का फोल्डर कैसे बनाते हैं। इससे पहले मैं बता दूं, इस तरह के काफ़ी ट्रिक्स मैंने कंप्यूटर की बताई हैं जो मेरे चैनल पर आपको मिल जाएंगी। आ, आप यूट्यूब पे जाइए और RINKU KUMAR Sharma सर्च कीजिएगा और प्लेलिस्ट में जाइए। जैसे आप प्लेलिस्ट में जाओगे, प्लेलिस्ट में आपको यहाँ पे मिल जाएगा कंप्यूटर टिप्स एंड ट्रिक्स, ठीक है। इसमें बहुत सारी ट्रिक्स हैं, यहाँ से आप लर्न कर सकते हैं कि शटडाउन कैसे करें, ऑटोमेटिकली शटडाउन कैसे करें, नोटपैड में ऑटोमेटिकली टाइप कैसे करें, हाइड फोल्डर विंडो, ये सारे बहुत सारी चीज़ें मैंने ट्रिक्स बता रखी हैं, आप यहाँ से देख सकते हैं। तो चलो हम बात करते हैं, आ, आज की वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए सेम लोकेशन यानी एक ही जगह, तो मैं यहाँ पे एक फोल्डर बना लेता हूँ। आप डेस्कटॉप पे भी कर सकते हो या किसी ड्राइव में जाके भी बना सकते हो फोल्डर, ठीक है। जैसे न्यू फोल्डर मैंने बना लिया, मैं इसी को ओपन कर लेता हूँ। अब यहाँ पे मैं दो एक फोल्डर और बनाता हूँ। फोल्डर बनाने के लिए आप राइट क्लिक करेंगे, यहाँ से बना सकते हैं या फिर कंट्रोल शिफ्ट और एन की प्रेस करके भी बना सकते हैं। इस फोल्डर को मैं एक नेम देता हूँ, थोड़ा सा इसको बड़ा कर लेता हूँ ताकि आपको लोगों को दिख जाए, लार्ज कर देता हूँ, ओके। आ, इसको rename करेंगे। rename करने के लिए एफ टू की प्रेस कर दो या राइट क्लिक करके भी rename कर सकते हो। आ, मैं इस फोल्डर को एक नेम देता हूँ रिंकू और एंटर प्रेस कर देता हूँ। जैसे कि आप देख रहे हो। अब मैं same name इसी नेम का दूसरा फोल्डर बनाना चाहता हूँ। और इसको बैक स्पेस करके वापस अगेन मैं इसको नेम देना चाहता हूँ रिंकू। देखिए यहाँ पे आपके पास एरर आ जाएगा, the destination already contain a folder name Rinku, यानी इससे पहले ही से ही यहाँ पे एक फोल्डर आपका बना हुआ है, तो दूसरा फोल्डर आपको नहीं बनाने की परमिशन देगा, ठीक है। तो एक ही फोल्डर रहेगा आपका, दूसरा फोल्डर नहीं बनेगा। तो हम चाहते हैं कि दूसरा इसी तरह फाइल में होता है, सेम प्रोसेस आपका फाइल में होता है, तो फाइल भी आप बना के देख लीजिएगा। मैं यहाँ एम एस नोटपैड की एक फ़ाइल बना लेता हूँ और इसको देता हूँ मैं आर के डॉट या आर के नाम दे देता हूँ इस फाइल को, और सेम फाइल अगेन वापस बनाना चाहता हूँ मैं आर के नाम से, आर के। तो सेम वही प्रॉब्लम आ रही है, there is already with same name folder in this location, यानी इस लोकेशन में पहले से एक बना हुआ है, तो या तो आर के टू चूज़ कीजिएगा आप या फिर ऐसे तो ही बनेगा। तो देखिए आर के टू या कुछ आगे इसके लगा दिया तो ही बना है, सेम का नहीं बना है। तो जैसा कि आपने देख लिया कि आ, same name का सेम लोकेशन पे आपका फोल्डर और फाइल नहीं बनता है, विंडो की पॉलिसीज है, तो इस पॉलिसीज को हम कैसे ब्रेक करें या कैसे बना सकते हैं, आ, इसके लिए मैं बताता हूँ। जैसा कि यहाँ पे मेरा एक फोल्डर बना हुआ है, मैं एक न्यू फोल्डर वापस अगेन लेता हूँ। न्यू फोल्डर को rename करते हैं बैक स्पेस से। फिर यहाँ पे अपन एक कोड प्रेस करना पड़ेगा आपको, Alt की दबा के रखना पड़ेगा। कीबोर्ड में जो आपका Alt की होता है उसको दबा के रखना पड़ेगा। जैसा कि मैं बता देता हूँ ऑन स्क्रीन कीबोर्ड लेके आपको ये वाला की Alt, इसको आपको प्रेस रखना पड़ेगा, दबा के रखना पड़ेगा और कीबोर्ड से आपको टाइप करना पड़ेगा 255। एक कोड तो ये है और दूसरा कोड अगर इसको नहीं यूज करना चाहो तो दूसरा और कर सकते हो। Alt को प्रेस करोगे कंटिन्यू, उसके बाद में आप लिखोगे 0 1 6 एंड 0, दोनों में से आप कोई भी कोड यूज कर सकते हो। तो जैसा कि मैं करता हूँ, इसको rename करता हूँ, एफ टू की प्रेस करता हूँ, बैक स्पेस रिमूव करता हूँ और यहाँ पे मैं Alt और 255 की यूज करता हूँ। जैसे मैंने Alt 255 की प्रेस किया, अब इसके बाद में जो नेम मैं करना चाहता हूँ वो same name देता हूँ। इसकी एक बार इसको rename कर लेते हैं अगेन और same name वापस मैं देना चाहता हूँ इसको, ओके, और एंटर प्रेस कर देता हूँ। सॉरी, इसको मैं रिमूव करके न्यू बना लेता हूँ क्योंकि ये ब्लैंक फोल्डर बन चुका है ऑलरेडी। बैक स्पेस प्रेस करेंगे और उसके बाद में Alt 255 की प्रेस करने के बाद में वापस अपन वही नेम डालेंगे, ठीक है, और एंटर प्रेस कर देंगे। जैसे एंटर प्रेस करेंगे देखिए same name है, कोई भी चेंजेज नहीं है और इस नेम का फोल्डर आपका यहाँ बन गया। जबकि विंडो की पॉलिसीज है कि same name का सेम लोकेशन पे नहीं बनता, बट यहाँ पे देखिए इसको कोड को लगाने से ये बन गया। इसी तरह फाइल भी अगर बनाना चाहते हो आप तो सेम वही प्रोसेस आपको यूज करना है। टेक्स्ट फाइल पे जाएंगे, बैक स्पेस रिमूव और कोड प्रेस करेंगे इस बार Alt 016 0, okay. उसके बाद में इसको नेम देंगे आर के और एंटर प्रेस कर देंगे। देखिए सेम फाइल भी यहाँ पे बन गया आपका, सेम लोकेशन पे फाइल एंड फोल्डर दोनों आपके बन चुके हैं। इस ट्रिक से आप बना सकते हो और ये जो कोड है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहाँ से आप इसे कॉपी कर सकते हैं या देख सकते हैं। ये ट्रिक आपको कैसी लगी और ये वीडियो कैसा लगा आप शेयर ज़रूर कीजिएगा। और किसी भी तरह की अगर कोई इशू या प्रॉब्लम इस वीडियो आती है आपको ऐसा करने में तो आप कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिए, मैं आपकी पूरी हेल्प करूंगा। धन्यवाद।